आज 24 June है। प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में इस दिवस को मम्मा डे के रूप में मनाया जाता है। मम्मा अर्थात जगदम्बा सरस्वती, जो इस विश्वविद्यालय की प्रथम मुख्य प्रशासिका थीं। उनका संपूर्ण जीवन मानवता की सेवा अर्थ अर्पित था। उन्होंने गहन तपस्या करके आज ही के दिन अपनी संपूर्ण अवस्था को प्राप्त किया। यही कारण है कि 24 June को मम्मा डे के रूप में उनके स्मृति दिवस के रूप में मनाया जाता है। मैं उनके जीवन चरित्र को पढ़ रहा था तो बहुत सारी महानताएं उनके जीवन में थीं जो वास्तव में सबको प्रेरित करने वाली हैं। इसीलिए मैंने विशेष भ्राता जी से अनुरोध किया कि आज के दिवस पर अवश्य मम्मा के जीवन चरित्र को हम सबके सम्मुख रखें, ताकि उनके जीवन से हम भी बहुत कुछ सीखें, आगे बढ़ें और समाज के लिए अपना भी कुछ योगदान दे सकें। तो आइए भ्राता जी के अभिनंदन के साथ-साथ हम मम्मा अर्थात मातेश्वरी जगदम्बा सरस्वती के जीवन चरित्र को जानें, समझें और उनसे प्रेरणा प्राप्त करें। भ्राता जी बहुत-बहुत अभिनंदन और स्वागत है।
शुक्रिया।
विशेष दिवस है भ्राता जी आज पूरे ही ब्रह्मा कुमारी इस परिवार के लिए मम्मा डे विशेष रूप से मनाया जाता है। हम जानना चाहेंगे अपने दर्शकों के लिए कि, अ, मम्मा डे विशेष करके मातेश्वरी जी की स्मृति में मनाया जाता है, लेकिन बचपन उनका कैसा था, कहाँ उन्होंने जन्म लिया, कहाँ उनकी शिक्षा दीक्षा हुई, उनके परिवार में और कौन-कौन थे, इसके बारे में थोड़ा कुछ बताएं।
देखिए, हमारे यहाँ कोई भी जो दिवस मनाया जाता है वो इस तरह से नहीं जैसे संसार में होता है, पर इस तरह से कि हम उनको याद कर उनके जीवन की महानताओं से कुछ श्रेष्ठ प्रेरणाएं प्राप्त करें।
जी।
हमारे यहाँ किसी की भी न तो पूजा पाठ होती है, लेकिन जो जिसमें महानताएं हैं उनको जीवन में अपनाकर हम उनको सच्ची श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। तो मातेश्वरी जी इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय की प्रथम मुख्य प्रशासिका थी। वो छोटी आयु में यहाँ पर आ गई थी। अमृतसर में उनका जन्म हुआ था। प्रारंभिक शिक्षा भी उनकी वहीं हुई, फिर मुंबई में हुई, फिर वो हैदराबाद में चली गई और अचानक कुछ ऐसा हुआ कि उनके पिताजी और अंकल की मृत्यु हो गई। तो घर में एक वैराग का माहौल हो गया और उसी टाइम बाबा ने वहाँ सत्संग प्रारंभ किया था। तो अनेक लोग शांति अनुभूति के लिए, ज्ञान प्राप्ति के लिए बाबा के पास आया करते थे। तो मामा के परिवार को भी किसी ने संदेश दिया, कई थे उसमें, मामा की माँ थी, मौसी थी, दूसरी मौसी थी, बहनें थी। तो उनको भी कहा कि इनका जीवन बड़ा शांत हो गया है। तो किसी ने कहा चलो तुम भी दादा के सत्संग में चलो। बस ये सब आए और मामा ने जैसे ही बाबा को देखा, नाम उनका राधा था, और बस ऐसा लगा मेरे सच्चे पिता तो यही हैं, मैं आ गई जहां मुझे आना था। और वो जो शोक था, मृत्यु का, वो जैसे क्षण भर में लोप हो गया और फिर से वो प्रभु मैं होने के लिए तत्पर हो गई।
जी। हुँ।
बस ये छोटी सी कहानी है उनकी, बस आई और रम गई, यहीं से शुरुआत होती है उनके सुंदर जीवन की। बाबा ने देखा ये कन्या बहुत गुणवान है, तब उनकी आयु लगभग 16 वर्ष रही थी।
जी, ये किस सन की बात होगी भ्राता जी?
है ये हाई स्कूल उन्होंने किया था और ये बात 36-7 के बीच की रही है।
जी।
हाई स्कूल उन्होंने किया था और वो क्योंकि परिवार में दुख का माहौल हो गया था तो वो बाबा के पास आ गई।
हुँ, हुँ।
बाबा ने देखा ये कन्या बहुत सुशील और बाबा को भी आभास हो गया कि ये महान आत्मा मेरे पास आई है। जैसा हमारे सभी दर्शक जानते हैं कि ब्रह्मा बाबा के तन में तो निराकार शिव की पधरामनी होती थी, तो ब्रह्मा बाबा की तो अपनी आंखें थी, अपना विवेक था, लेकिन जो सर्वशक्तिवान है, जो त्रिकालदर्शी है, जो सर्वज्ञ है, उसने उन्हें देख लिया कि ये वही है जो कभी राधा थी।
जी।
राधा तो नाम इसका अब है, लेकिन ये वही है जिनकी मंदिरों में पूजा होती है। यही आगे चलकर महान तपस्विनी बनेगी और मेरे कार्य को संभालेगी।
हुँ, हुँ।
बस बाबा की ओर वो खींची चली आई। यहाँ बात ब्रह्मा बाबा की नहीं है, लेकिन स्पिरिचुअलिटी की ओर वो खींची चली आई। मामा देखने में बहुत सुंदर थी, गाती भी बहुत सुंदर थी, वीणा बजाती थी, डांस भी बहुत अच्छा करती थी, वास्तव में पढ़ते समय वो बहुत फैशनेबल भी थी, लेकिन यहाँ आते ही सब छूट गया।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
गीत तो मामा अब भी वीणा पर गाती थी, बहुत सुंदर, और उनके मुख से जो गीत निकलते थे, देखिए गीत तो गायक बहुत हैं, लेकिन कुछ गायक ऐसे होते हैं जो पूरी सभा को मग्न कर देते हैं।
जी। हुँ, हुँ। हुँ।
और यहाँ क्योंकि साधनाओं का मार्ग था तब भी अब भी है, तो जैसे ही सब लोग आत्मिक स्वरूप में बैठते थे और मामा गीत गाती थी तो सभी जैसे कि समाधिस्थ हो जाते थे।
जी। हुँ। वैसे भी साधना में संगीत का एक अहम रोल होता है।
हाँ, बहुत बड़ा रोल है।
जी।
सब जैसे समाधिस्थ हो जाते थे, सबके चित्त शांत और एकाग्र हो जाते थे।
हुँ, हुँ।
तो वास्तव में जैसे ही उन्होंने यहाँ, अ, पहला कदम रखा, वरदाता परमात्मा ने उनको अनेक वरदानों से संपन्न कर दिया था।
हुँ, हुँ। जी।
उनकी वाणी में भी तुरंत प्रभाव आ गया और किसी को पता ही नहीं चला कि कब वो महान बन गई।
तो भ्राता जी वही बात मैं कहने वाला था, आपने कहा उनका नाम राधे था, तो हम यहाँ लगातार उन्हें मम्मा कहते हैं, तो ये मम्मा नाम उन्हें किसने दिया और इसका भाव क्या था वास्तव में मम्मा नाम देने का?
शिव बाबा जैसे ही ब्रह्मा तन में आते थे तो तब बाबा अनेक बहनों को ध्यान में भी ले जाते थे, यानी उन पे दृष्टि डालते थे और वो समाधिस्थ हो जाती थी।
जी। हुँ, हुँ।
तो वो देखती थी कि ये जो लड़की राधा ही है, ये सरस्वती है, वही सरस्वती है जिसको विद्या की देवी कहा जाता है, जिसकी आराधना स्कूलों में होती है रोज रोज, जिसके आगे सभी बच्चे नमन करके खड़े हो जाते हैं, ये वही है।
हुँ, हुँ।
तो फिर संदेश आ गया कि इसका नाम सरस्वती। और फिर धीरे धीरे, क्योंकि उसकी आयु बहुत छोटी थी, ये संदेश जैसे मैंने कहा कि ध्यान में बहुत बहनें चली जाती थी और सूक्ष्म लोक में वो भगवान से मिलती थी, उनके मैसेज ले आती थी।
कहाँ से संदेश? जी।
तो बाबा को, ब्रह्मा बाबा को उन्होंने मैसेज दिया कि शिव बाबा ने ये दृश्य दिखाया है कि यही वो सरस्वती है, वीणा वादिनी।
हुँ, हुँ।
तो इस तरह उनका स्वरूप चेंज होता गया, मैच्योरिटी आती गई। और मैं कह रहा था कि उनसे बड़ी आयु की तो बहुत थी, अब वो सत्रह साल की हो गई थी, उनसे बड़ी आयु की तीस साल की, पैंतीस साल की बहनें, माताएँ और भाई तो बुजुर्ग भी बहुत थे।
जी।
लेकिन फिर वैसे ही संदेशियों के द्वारा ऊपर से संदेश आया कि यही मामा है, यही जगदम्बा है, अब तुम इसे स्वीकार करो।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो उस टाइम कुछ लोगों का अहम भी जागृत हुआ, क्योंकि कुछ लोग बड़े-बड़े घरों से भी यहाँ आए हुए थे और मामा एक साधारण परिवार से आई थी।
जी। हुँ, हुँ।
लेकिन जब बार-बार शिव बाबा ये संदेश देने लगे कि यही मम्मा है तुम सबकी, इसी के द्वारा तुम सबकी पालना होगी, तो फिर धीरे-धीरे मतलब दो चार मास में सभी ने ये स्वीकार कर लिया कि यही मम्मा है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
और सचमुच ये नाम उन्हें मिलते ही उनमें एक माँ के गुण आ गए, लोग उन्हें मातेश्वरी कहने लगे, वो सबकी पालना करने लगी। और जैसे माँ अपने पूरे बच्चों की हर तरह से देखभाल करती है, बहुत केयर करती है, वो करने लगी।
वैसे उन्होंने भी शुरू कर दिया। भ्राता जी वही एक विशेष चीज़ मैं जानना चाहता था, जैसे आपने कहा 16-17 वर्ष की उम्र में आ गई थी और उनसे बड़े-बड़े, उम्र में भी बड़े, अनुभव में भी बड़े काफ़ी लोग यहाँ थे, फिर भी परमात्मा ने, शिव बाबा ने जैसे आपने कहा संदेश के माध्यम से इन्हें इस विश्वविद्यालय का मुख्य बनाया, इन्हें इस सरस्वती की पदवी प्रदान की। तो ज़रूर कुछ न कुछ विशेष बातें रही होंगी इनमें, कुछ खासियतें रही होंगी जिनको देख कर के विशेष करके ये पदवी और साथ ही साथ ये जो एक पदभार इन्हें दिया गया, तो वो क्या विशेष बातें थीं मम्मा में, राधे में, जिसके कारण उन्हें ये विशेष पदवी दी गई?
हमने दादी प्रकाश मणि के मुख से अनेक बार ये चर्चाएँ सुनी थी, क्योंकि दादी और मामा एक ही साथ पढ़ते थे, एक ही क्लास में पढ़ते थे, एक ही साथ बैठते थे, दोनों की पहले से ही बहुत फ्रेंडशिप थी।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
तो दादी प्रकाश मणि कहा करती थी कि ये राधा शुरू से ही सबको बहुत आकर्षित करती थी, केवल रूप से नहीं लेकिन अपने गुणों से, अपनी कलाओं से।
हुँ।
और जब वो वहाँ भी गीत गाती थी तो सचमुच मंत्र मुग्ध कर देती थी पूरी सभा को।
अपने स्कूल में।
बहुत धैर्यवान, बहुत सुरीली आवाज, मुख पर एक अलौकिक सी मुस्कान पहले से ही, जैसे पहले से ही वो बहुत ज़्यादा बाह्यमुखी नहीं थी, दूसरों की केयर करने के संस्कार, बहुत गंभीरता, ये सब गुण उनमें आ ही गए थे। और फिर जैसे ही उनको मामा का टाइटल दिया तो यहाँ पर एक चीज़ विशेष रूप से होती है कि परमात्मा शक्तियाँ और उसके वरदान मिल जाते हैं, वो स्वतः ही दे देता है। तो बाकी रही सही चीज़ें उनमें स्वतः ही आगे उनको बहुत धैर्यवान बना दिया, क्योंकि 380 भाई बहनें थे।
हुँ, हुँ। जी।
अब उसमें बहुत सारे छोटे बच्चे, कन्याएं, माताएं, बड़ी आयु की भी, छोटी आयु की भी, तीन साल से लेकर और पैंतीस साल तक के आप सोचो।
हुँ, हुँ। मतलब ये सारे लोग समर्पित थे, जैसे हम कहते हैं कि विद्यालय की शुरुआत हुई तो ये सब जैसे समर्पित रूप से एक साथ रहते थे।
और हाँ, ये सारे लोग, हाँ, ये इन सबने अपने जीवन को पूरी तरह समर्पित कर दिया था।
जी।
कई परिवार सहित समर्पित हो गए थे, माँ बाप भी, बच्चे भी, दादा दादी भी, कईयों ने अपनी संपूर्ण धन संपदा भी अर्पित कर दी थी।
हुँ, हुँ।
तो इन सबको संभालना इनका काम था। अब आप देख लिए किसी घर में दो नारी भी हों, उनको संभालना आजकल कितना कठिन काम होता है।
हुँ। जी।
हमारे स्वामी शिवानंद जी जो बहुत प्रसिद्ध हुए, वो बाबा को कहा करते थे कि बाबा आज तो हम लोग भी दो चार बहनों को, हमारे यहाँ भी शिष्याएं आती हैं रहती हैं, संभाल नहीं पाते, आप तीन सौ को संभाल रहे हैं। तीन सौ बहनें थी लगभग, तीन सौ को संभाल रहे हैं, अवश्य आपके पास कोई अलौकिक शक्तियां हैं।
जी।
तो यही शक्तियां उन्होंने मामा को भी दे दी थी।
हुँ, हुँ।
तो ये क्वालिटी उनमें जो शिव बाबा ने देखी कि ये सबको संभाल सकती है, सबको एकता के सूत्र में पिरो के रख सकती है, सबको निर्मल स्नेह दे सकती है, इसके मन में कोई भेदभाव नहीं है, कोई स्वार्थ नहीं है, ये अपने कार्यों के लिए पूर्ण जिम्मेदार और डेडिकेटेड है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो शिव बाबा ने उन्हें ये जिम्मेदारी सौंप दी।
बिल्कुल। लता जी, ये तो सारी विशेषताएँ उनमें प्रारंभ में भी थी। क्या आपको लगता है कि ये एक विशेष ज़िम्मेवारी जब व्यक्ति को मिलता है तब भी उसके जीवन में बहुत सारे परिवर्तन आने शुरू हो जाते हैं। तो किस प्रकार का परिवर्तन अ, मातेश्वरी जी में आना शुरू हो गया जब इस प्रकार की ज़िम्मेवारी परमात्मा ने उन्हें प्रदान की तो?
देखिए, कई लोग जिम्मेदारी मिल के मिलते ही टेंशन में आ जाते हैं, परेशान होने लगते हैं।
जी। कुछ अहम में आ जाते हैं।
हाँ, ये हुआ मामा के साथ बाबा ने औरों को भी दिया, वे उनके असिस्टेंट बनाया, कार्य सौंपे, क्योंकि सारे बड़े-बड़े काम करने थे।
जी।
तो कई लोगों ने तो छोड़ दिया, वही अपने बस का है नहीं है, टेंशन होने लगी, इनको संभालना, ये काम नहीं करते, फलाना सुनता नहीं है।
हुँ, हुँ।
लेकिन मामा इन सब चीज़ों में इन सब से ऊपर थी। जो नहीं सुनता उसको सुनने के लिए तैयार करना, जो योग्य नहीं है उसको योग्य बनाना, जिसमें कोई कमजोरी है उसको उसकी अवेयरनेस दे के कमजोरियों से मुक्त कराना, ये क्वालिटी मामा में थी।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो आ भी गई जब मनुष्य को एक ज़िम्मेदारी मिलती है, लेकिन आती उसी में है जिसमें पहले से ये चीज़ों के बीज पड़े हुए हों। जैसा मैंने कहा, कई लोग टेंशन में भी आ जाते हैं, कई लोग दुखी हो जाते हैं कि हम तो अपना काम करेंगे भाई, ज़िम्मेदारी नहीं लेंगे।
हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन कई लोगों को ज़िम्मेदारी महान बना देती है, चुस्त कर देती है, उनके आलस और अलबेलेपन को नष्ट कर देती है। तो मनुष्य अगर सोच लेता है कि मुझे इस कार्य को सफल करना है, अब ये सब लोग आए हैं, बच्चे भी हैं, इन्हें प्यार देना है, बड़े हैं, अब ये छोटी थी, देखिए एक बड़ी परीक्षा थी, भले लोगों ने स्वीकार कर लिया, फिर भी इन्हें ये ध्यान रखना था कि ये बड़े हैं, भले ममा मैं हूँ, पर मुझे इनका सम्मान भी करना है, ताकि संगठन में एकता रहे और सब एक साथ मिलके चलें।
हुँ, हुँ। जी। हुँ। सबको साथ लेके चलें। जी, जी।
तो ये सब क्वालिटी उन्होंने बहुत जल्दी जल्दी सीख ली।
हुँ, हुँ।
बाबा के महावाक्यों में ये सब बात आने लगी। और देखिए, कोई भी उपदेशक या कोई भी गुरु अनेक बातें तो कहता ही है, लेकिन उसको जीवन में अपनाना सबसे तो नहीं होता ना। लेकिन मामा ने फटाफट पहली पहली बार सुनते ही उन चीज़ों को अपना लिया। तो जैसे वो बनी बनाई देवी थी, तो सबको ऐसा लगा, जल्दी ही सबने स्वीकार कर लिया कि ये साधारण नहीं, ये तो बनी बनाई देवी है। क्योंकि जब किसी की महानताओं की छाप दूसरों पर पड़ती है, तभी वो उसके सामने शीश झुकाते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। लोग उनसे मिले, उन्होंने इस चीज़ को अनुभव किया कि वास्तव में ज्ञान की पराकाष्ठा थी उनके पास। लेकिन लोगों के मन में जो एक सरस्वती का रूप है, जिनके 4 हाथ हैं, जो इस प्रकार से गायन की जाती है, तो मम्मा को क्या उस रूप में आज जो लोग हैं, जिन्होंने उन्हें नहीं देखा है, स्वीकार कर पाएँगे?
देखिए, ये तो जो भी पूजा भक्ति में होती है जिनकी भी, जैसे जगदम्बा की अष्टभुजाधारी के रूप में महाकाली का भी एक स्वरूप है, सरस्वती की भी चार भुजाएँ, वीणा और सबके हाथों में अलग-अलग अलंकार रहते हैं।
जी, जी।
ये तो उनकी क्वालिटीज के प्रतीक होते हैं।
हुँ।
ऐसा नहीं महाकाली को इस तरह की भयानक थी या उसने गले में मुंडों की माला डाली हुई थी, लेकिन ये प्रतीक हैं कि माया पर उन्होंने विकराल रूप धारण किया।
हुँ।
जो हाँ, हाथ होते नहीं, ये उनके सद्गुणों का, उनकी आंतरिक शक्तियों का, उनकी श्रेष्ठ बुद्धि का प्रतीक होते हैं।
मतलब किसी के 4 और 8 हाथ होते नहीं हैं, केवल प्रतीक हैं ये।
जैसे किसी के हाथ में गदा दिखाते हैं या भाला दिखाया, भाई असुर का संहार कर रहे, तो ये ज्ञान के अस्त्र शस्त्र हैं।
हुँ, हुँ।
और जो ये असुर हैं, ये मन की दूषित वृत्तियां, बुरे संस्कार, क्रोध, अहंकार, विषय विकार, इनको नष्ट किया उन्होंने, उनके प्रतीक रूप में ये दिखाते हैं।
हुँ, हुँ। तो ये जो 4 विशेष करके अ, सरस्वती को दिखाए जाते हैं भ्राता जी अलंकार, उनके एक हाथ में पुस्तक दिखाई जाती है, एक हाथ में माला, एक हाथ में वीणा और एक हाथ में अमृत कलश दिखाया जाता है। तो ये किस बात के प्रतीक हैं जो मम्मा जगदम्बा सरस्वती से जो जुड़ते हैं?
देखिए, वीणा वही कि हाँ, कि ज्ञान उन्होंने दिया, अमृत ज्ञान को ही कहते हैं, ज्ञान अमृत उन्होंने बांटा।
जी, जो ज्ञान शायद। हुँ, हुँ। जी।
बुक, वेद, शास्त्र, दर्शन, माना संपूर्ण ज्ञान उनके पास था।
तो ये सब चीजें उसी की यादगार। और माला, माला एक विशेष रूप से देखिए भक्ति की यादगार दिखाई गई, लेकिन वो एक महान योगिनी बन गई थी प्रारंभ से ही, बाद में नहीं। जैसे वो आई, कुछ ही समय के बाद लोगों ने देखा कि तपस्या का जितना रस और जितनी लगन उनके पास है, उतनी औरों के पास नहीं थी। तो ये चारों अलंकार उनकी इन चारों क्वालिटीज को दर्शाने वाले हैं, ये चारों इसलिए दिखाए गए हैं।
हुँ, हुँ। और विशेष करके जो ये हंस दिखाया जाता है भ्राता जी या श्वेत वस्त्र दिखाए जाते हैं, ये किस बात से रिलेट करते हैं?
यही के देखिए श्वेत वस्त्र पवित्रता के हैं और हंस भी एक पवित्र चिन्ह है जो नीर और क्षीर को अलग-अलग कर देता है।
जी। हुँ, हुँ।
तो ममा में भी ये परखने की शक्ति बहुत ही जबरदस्त थी। हंस माना एक बहुत ही सुंदर वाहन है, मोर भी सुंदर है, पर हंस का नाम सुनते ही देखो मन कैसा हो जाता है।
हुँ, हुँ।
हंस वाहिनी उसे इसी तरह कहते हैं कि क्योंकि वो बहुत ही मधुर थी, चेहरे पर मुस्कान थी, मन में सभी के लिए निर्मल प्यार था, सभी दुर्गुण उसने नष्ट कर लिए थे। कोई एक को महत्व दे दूसरों को जरा रिजेक्ट करे तो खेल बिगड़ने लगता है।
जी। हुँ, हुँ।
तो हंस जो एक सर्व प्राप्तियों और गुणों का प्रतीक कहें हम उसे, वो उनके जीवन में था, इसलिए वो उनका वाहन दिखा दिया गया है।
हुँ, हुँ। मैं विशेष अ, मम्मा की जीवन कहानी पढ़ रहा था भ्राता जी, चूँकि मुझे बहुत रुचि थी कि मैं भी जानूँ इनके बारे में, इतनी महान हस्ती हैं। तो बहुत सारे अलंकार इन्हें प्रदान किए गए हैं और जो मैंने अलग-अलग लोगों के अनुभव आर्टिकल्स पढ़े हैं उसमें किसी ने कहा कि सिंह वाहिनी थी मम्मा, किसी ने तपस्विनी कहा, किसी ने आद्य शक्ति कहा। इस इस प्रकार की तो ये सारी जो टाइटल जो मम्मा को दिए गए हैं, ये परमात्मा शिव ने इन्हें प्रदान किए या सभी ने अपने अनुभव से ही मम्मा को इस रूप में जानना और पुकारना शुरू किया?
देखिए, दिए तो स्वयं निराकार परमात्मा ने, लेकिन फिर लोगों ने उस स्वरूप में उनको देखा।
हुँ, हुँ। क्या मम्मा से साक्षात्कार भी हुआ करते थे भ्राता जी?
ममा से बहुतों को साक्षात्कार होते थे, घर बैठे होते थे, यही नहीं वो ममा का स्वरूप देखते थे और उन्हें उनके पास्ट के जन्म की और भविष्य के जन्म की पूरी झलकियां दिखाई देती थी।
हुँ, हुँ।
उससे उनको स्पष्ट होता था यही जाकर श्री लक्ष्मी बनने वाली है राधा, और यही सरस्वती है, भक्ति में जिसकी पूजा हो रही वो यही है।
हुँ, हुँ।
तो क्या होता था कि सरस्वती दिख रही है, अब उसका स्वरूप लोप होता है, फिर उसकी जगह ममा आ जाती है, फिर ममा का स्वरूप लोप हो जाता है, फिर सरस्वती आ जाती है।
हुँ।
इस तरह के साक्षात्कार बहुत होते थे। फिर वो दोनों लोप हो जाते हैं, उसी जगह लक्ष्मी दिखाई देने लगती है।
हुँ, हुँ।
तो ये सब साक्षात्कार एक को नहीं अनेकों को होते रहते थे उस समय। तो शिव बाबा ने उन्हें ये कहा तो अवश्य था, लेकिन ये साक्षात्कार भी बहुत ज़्यादा होते थे, इसलिए सभी के मुख पर ये शब्द ही आ जाते थे। जब लोग मिलने बाबा से आते थे जिनको इस तरह साक्षात्कार हुआ, अब वो वो जो उनकी झलक थी, जो उन्होंने देखी थी, वो सामने, अरे ये तो वही है, और बस वो उसी रूप में भाव विभार विभोर होकर ममा के चरणों में आ जाते थे, गले लगने लगते थे।
हुँ, हुँ।
तो हमारी माँ है, आप तो सरस्वती हो, आप ही वो हो जिनसे आज तक हम मिलना चाहते थे।
हुँ।
ये सीन बहुत चलते थे।
जी, जी, जी। तो विशेष करके भ्राता जी, मम्मा को जैसे सरस्वती की आपने बात कही, जगदम्बा भी कहा जाता है और जगदम्बा एक बहुत बड़ी बात है, पूरी जगत की माँ और हम दुर्गा जी को भी जगदम्बा कहते हैं।
देखिए, जगत की माँ तो कोई हो नहीं सकती, जगत में तो बहुत सारे लोग हैं <laughs> और सबकी माताएं अलग-अलग हैं।
हुँ। और एक बहुत बड़ा टाइटल है ये तो। जी।
लेकिन जब शिव बाबा ने ये रुद्र यज्ञ रचा, इसमें बहुत सारी महान आत्माओं ने अपने जीवन की आहुति दे दी।
जी।
उनमें से कई अश्रतन थे और कई 108 विजयमाला, इसको हमारे दर्शक अब समझ गए होंगे। यानी संसार की जो सबसे महान आत्माएं हैं, जो इष्ट देव देवियां हैं इस सृष्टि की, जिनकी मंदिरों में पूजा हो रही है, वो अब साधारण रूप में यहाँ पर आ गई थी और ये बनी उनकी मम्मा, और वो थी औरों की मम्माएं।
हुँ।
इसलिए लिंक बन गया ये इष्ट देव देवियों की माताएं। अब देखिए भारत में कितनी इष्ट देवियां, हमारे गुजरात में पास में ही अलग-अलग देवियां हैं, अनेक भक्त अलग-अलग देवियों के में मान्यता रखते हैं।
जी।
तो जैसे वो उनकी माँ हो गई और ये हो गई उन सब की माँ, इस कारण इनको जगदम्बा कहा गया।
हुँ। जी।
और इसी कारण दुर्गा देवी को भी जगदम्बा का टाइटल दिया गया, क्योंकि उसको इन इस देवियों में सबसे ऊपर माना जाता है।
हुँ, हुँ। जी, जी, जी। इसी प्रकार से विशेष टाइटल ये भी दिया गया, मैंने उसमें पढ़ा भ्राता जी, मम्मा के लिए कहा जाता है कि बिल्कुल बाल ब्रह्मचारिणी और जितनी भी इष्ट देवियाँ हैं, उन इष्ट देवियों की भी प्रतीक उसमें कहा गया है मम्मा को।
बाल ब्रह्मचारिणी की बात जो कहें, ये सब तो बड़ा आकर्षित करता है हमारे भारत में तो विशेष रूप से।
हुँ, हुँ। जी, जी, जी।
बाल ब्रह्मचारिणी के बाद भी प्योरिटी की बहुत सारी स्थिति हैं, और ममा को तो शिव बाबा से ऐसा वरदान मिल गया या उनकी संपूर्ण प्योरिटी के संस्कार जागृत हो गए, तो वो तो सबकी माँ बन गई।
हुँ, हुँ।
कोई कैसा भी हो, सब तो उसके बच्चे थे और सब उसको माँ की दृष्टि से देखते थे। इसलिए उनके मन की सूक्ष्म वृत्तियां भी, चित्त की सूक्ष्म वृत्तियां भी प्योरीफाई हो गई थी।
हुँ, हुँ।
इसलिए क्या होता था, ममा से जो गले लग जाता था उसका भी चित्त पवित्र हो जाता था।
हुँ।
जैसे मैंने कहा, जगदीश भाई ने भी अपनी पुस्तकों में लिखा कि ममा बहुत बहुत सुंदर थी।
जी।
सुंदर नारी के प्रति बहुत लोगों को आकर्षण होता है, लगाव होता है, लेकिन ममा को देखते ही एक अलौकिक छवि उनमें दिखाई देती थी और कोई इम्प्योर फीलिंग किसी को भी होती नहीं थी। उनकी संपूर्ण हिस्ट्री में ये प्रसिद्ध है।
हुँ, हुँ।
एक दो जगह की बात है जो मैं सुनाऊंगा आगे चलकर।
जी, जी।
तो जो उनको गले लग जाता था या जिसके सिर पर वो हाथ रख देती थी, उसे लगता था प्योरिटी के वाइब्रेशंस उसमें समा गए, उसके मन का मैल दूर हो गया, उसकी वासनाएं शांत हो गई।
हुँ। हुँ।
तो बाल ब्रह्मचारिणी तो थी ही, लेकिन प्योरिटी के संपूर्ण बल से वो सुसज्जित भी थी।
बिल्कुल। भ्राता जी ऐसा लग रहा है कि सचमुच हम काश कितना अच्छा होता कि हम भी तब होते जब मम्मा साकार में थीं, हम भी उनसे गले मिलते, उनका आशीष लेते।